आप लोग भी उनमें से एक हैं जो Dry Skin पर direct Makeup करना शुरू कर देते हैं। ये गलती करने से पहले ये वीडियो जरूर देखना, सही वीडियो पे आए हैं, वीडियो को इन तक देखना, सब कुछ जानकारी आप लोगों को पता चल जाएगी कि Dry Skin पर direct Makeup करने से हमारे स्किन में क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। Welcome back to my channel, मैं भावी, कैसे हैं आप लोग? I hope सभी लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो फ्रेंड, ये बात बिल्कुल सही है कि जो लोग Dry Skin पे direct Makeup करते हैं हम उससे स्किन में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हो सकते हैं। तो क्या-क्या नुकसान होने वाले हैं, क्या कुछ होगा, सब कुछ मैं वीडियो में आगे बताते चलूंगी। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले अगर फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पे आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक कर दें। तो ज़्यादा बातें ना करते वीडियो स्टार्ट करते हैं, आइए देख लेते हैं।
क्या आप भी उनमें से एक हैं जो सर्दियों में direct Dry Skin पर Makeup करना शुरू कर देते हैं? देखिए, जो लोग ये गलती करते हैं, अगर आप लोग सर्दियों में direct Dry Skin पर Makeup करते हैं तो इससे हमारे स्किन में काफ़ी सारी प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ, पांच नुकसान के बारे में बताने वाली हूँ, जिससे कि अगर आप लोग Dry Skin पर direct Makeup करते हैं तो हमारे स्किन में हो सकते हैं ये पांच नुकसान। देखिए, Makeup करना कोई बुरी बात नहीं है, रोज़ाना Makeup नहीं करना चाहिए, इससे हमारे चेहरे की नेचुरल ग्लो खो जाती है। दूसरी बात ये है कि अगर आप लोग Dry Skin पर Makeup करेंगे तो इससे हमारी स्किन में कई तरीके की प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप लोग इस बात का ज़रूर ध्यान दें, Dry Skin पर कभी भी direct Makeup ना करें। देखिए, हमारे स्किन में Dry Skin पर direct Makeup करने से क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, त्वचा पर खुजली की समस्या होना। देखिए, इस तरीके के निशान आपके स्किन में देखने को मिलेंगे जब आपके स्किन में होगी खुजली, और आपके स्किन में ला-, लाल निशान भी पड़ सकते हैं। ये इस कारण से होता है कि सर्दियों में ठंड या, आ, आ, जब हवा पड़ती है, ठंडी हवा हमारे चेहरे पे पड़ती है, इससे स्किन ड्राई हो जाती है। जब हम Makeup करते हैं तो उससे हमारी स्किन में इस तरीके से निशान पड़ जाती है और खुजली हो जाती है। दूसरी बात ये है, दूसरा नुकसान ये हो सकता है त्वचा पर दरारें आना। इस तरीके के चेहरे में आपको दरारें देखने को मिलेंगे अगर आप लोग रूखी त्वचा पर Makeup करेंगे, क्योंकि Makeup में जो होता है काफ़ी सारे केमिकलों से बना होता है। इससे अगर जब हम Dry Skin पर Makeup करते हैं तो इससे हमारे चेहरे पर चेहरे पर, आ, गहरी लंबी लाइन नज़र आती है और चेहरा एकदम फटी-फटी सी दिखने लगती है। तो आप लोग ये गलती बिल्कुल ना करें, Dry Skin पर कभी भी Makeup ना करें। देखिए, और तीसरी बात ये है कि, आ, रूखी त्वचा पर Makeup करने से जो, आ, हमारे चेहरे के साथ-साथ हमारे होंठों पर भी असर पड़ सकता है।
देखिए, अगर आप लोग Dry Skin पर direct Makeup करेंगे तो स्किन में इस तरीके की खुजली आप लोगों की हो सकती है। देखिए, कभी भी Dry Skin पर direct Makeup नहीं करना चाहिए, इससे हमारे स्किन में काफ़ी सारे प्रॉब्लम आ सकती है। देखिए, इस तरीके से चेहरे में खुजली होना, इस तरीके से चेहरे में निशान पड़ जाना, ये सारे निशान इसी कारण से होते हैं जब हम स्किन में ड्राई Dry Skin पे direct Makeup करते हैं। और भी हमारे स्किन में सबसे बड़ी बात तो यही है, अगर आप लोग Dry Skin पे direct Makeup करेंगे तो हमारे स्किन की जो नेचुरल ग्लो है, नमी है, जो चेहरे की नमी है वो कहीं खो जाएगी। चेहरा इस तरीके से नज़र आएगा, चेहरे में बिल्कुल ग्लो नहीं होगा, चेहरा कहीं, चेहरे की जो नमी रहती है वो कहीं खो सी जाती है। देखिए, रूखी त्वचा पर Makeup करने से नमी आ, कहीं खो सी जाती है। बता दें कि त्वचा की ऊपरी परत पर नेचुरल ऑयल मौजूद होता है, जिससे त्वचा निखरी हुई चमकदार नजर आती है। जब Dry Skin पर Makeup करते हैं, इससे न केवल यह प्राकृतिक ऑयल को खो देता है बल्कि चेहरे की चमक को भी दूर कर देता है। तो आप लोग ये गलती ना करें, स्किन पर कभी भी direct Makeup ना करें, इससे काफ़ी सारे नुकसान हो सकते हैं।
सो फ्रेंड, आप लोगों ने जान ही लिया होगा कि direct Dry Skin पे Makeup करने से हमारी स्किन में क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप लोग ये गलती बिल्कुल ना करें। जिन लोगों ने पूरी वीडियो देखी होगी उनको अच्छे से समझ में आ गया होगा। I hope आप लोगों के लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ अपने अच्छे से न्यू वीडियो के साथ, लेकिन इससे पहले, जाने से पहले प्लीज़ एक बार और रिक्वेस्ट कर रही हूँ, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और हाँ, वीडियो को फैमिली और फ्रेंड लोगों के साथ भी जरूर शेयर करना। मैं मिलती हूँ अपने अच्छे से न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much, bye bye, lots of love, bye bye.